मैं हूं डॉक्टर नीति वसानी अय्यर, आपकी फ्रेंडली ओबीजीवाईएन और fertility doctor Sarjan fertility centre Bhavnagar से। आज हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान ली जाने वाली वैक्सीन्स के बारे में। तो सबसे महत्वपूर्ण वैक्सीन जो नेशनल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम इंडिया में ज़रूरी है, वो है टेटनस की वैक्सीन। इसके दो टीके लगते हैं। पहला टीका कभी भी लग सकता है और पहले और दूसरे टीके के बीच कम से कम एक महीने का अंतर होना चाहिए। अभी जो थोड़ी तरक्की हुई है, उसमें पहला डोज तो नॉर्मली टेटनस का लगता है, पर दूसरे डोज में ये रेकमेंड किया जाता है कि आप वैक्सीन लें जिसका नाम है टी डैप ये टेटनस, डिप्थीरिया और पर्ट्यूसिस यानी काली खांसी से माता और बच्चे दोनों की सुरक्षा करता है। तो ये वैक्सीन ज़रूर लगवाएं। दूसरी ऑप्शनल वैक्सीन होती है इन्फ्लुएंजा वैक्सीन, जो H one N one यानी कि स्वाइन फ्लू जैसे रोगों से आपको बचाती है, जो कि प्रेगनेंसी में काफ़ी नुकसानकारक होते हैं। और अभी जो कोरोना हुआ था उससे हमें ये जानने मिला है कि कोरोना की वैक्सीन भी प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए सेफ है। So vaccinate yourself and stay safe, enjoy your pregnancy and keep following us for more such content.